ए एन यशिराधे शेव और शेव लिंग में क्या फर्क है शेव लिंग की ही पूजा क्या होती है शेव और शेव लिंग शेव माने तो शेव जी हो गए शेव जी पार्वती जैसे होते है तो शेव जी हो गए और शेव जी की मूर्ती की पूजा नहीं होती है शिव लिंग माने लिंग जो पुरुषों का लिंग होता है उसी प्रकार शिव जी का लिंग लिंग माने जननेंद्रिय और जो नीचे जलहरी होती है उसको पार्वती जी की योनी का सरूप माना गया है तो इस प्रकार जो शिव लिंग की पूजा होती है लिंग और योनी शिव जी का लिंग और पार्वती जी की योनी की पूजा मानी जाती है लिन्ग की पूजा ही होती है शिव के विग्रह की पूजा नहीं होती है उसका कारण है कि मुझे अभी एकदम ध्यान नहीं आ रहा है उनके जो ससुर थे उनसे कोई शिव जी का विवाद हुआ था तो उन्होंने इने श्राब दिया था कि तुम्हारी कोई भी पूजा नहीं करेगा जो तुम्हारी पूजा करेगा उसका अनिष्ट होगा या कुछ इस प्रकार से श्राप या कुछ भाव था जिसके कारण शिव की मूर्ति पूजा नहीं होती है शिव की लिंग पूजा ही होती है सदई और शिव लिंग ही इस्थापित है विभिन्य स्थानों पर और शिव लिंग की पूजा होती है नीचे जो जलेरी है वो पार्वती का पार्वती की योनी का प्रतीक है कथा कभी मेरी दिश्टी पढ़ेगी तो मैं पूरी कथा उस विशे में क्योंकि शिव साहित्य है मेरी जादा उस विशे में पकड़ नहीं है लेकिन मुझे इतना मालुम है कि शिव की श्रीव इग्रह की पूजा नहीं होती और वैश्नव मत से यदि कहे तो वैश्नवा नाम अग्रगण्यम इसलिए भी शिव अपनी पूजा कराना पसंद नहीं करते हैं लेकिन फिर लिंग पूजा के यह भी प्रशन हो सकता है तो इसमें वो यदि कथा मुझे कहीं मिल जाती है तो सुनाऊंगा लेकिन शेव के विग्रह को शेव कहते है और शेव लिंग का आर्थ वही लिंग और योनी है तो शेव आदे कर अ भाल झाल